आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि Groww app में कैसे आप online demat and trading account open कर सकते हैं। Groww में आप फ्री में demat and trading account open कर सकते हैं। इस पर आपको कोई भी रेंटल चार्ज नहीं लिया जाएगा। फ्री में आप अकाउंट ओपन करेंगे। Groww app के थ्रू आप स्टॉक एंड Mutual Fund दोनों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो Groww app में online demat and trading account open करने के लिए आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। और दूसरी बात कि आपके डिजी लॉकर पर अकाउंट होना जरूरी है। डिजी लॉकर पर कैसे आपको अकाउंट ओपन करना है, इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप उस वीडियो को देखकर डिजी लॉकर पर अपना अकाउंट बना सकते हैं। और इसके साथ ही Aadhaar card, PAN card, mobile number, email ID, ये सारे डॉक्यूमेंट्स और आपका बैंक पासबुक या फिर कैंसिल चेक, इतनी चीजें होनी चाहिए तभी आप अकाउंट ओपन कर पाएंगे। तो इस वीडियो में बने रहिए, मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि Groww app में कैसे आप फ्री में online demat and trading account open कर सकते हैं। बने रहिए इस वीडियो में तक। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। Groww app में online demat and trading account open करने के लिए Groww का आपको मोबाइल ऐप ओपन करना है। Groww के मोबाइल ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसे आप ओपन करेंगे। इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। यहाँ पर मिल जाएगा कंटिन्यू विथ गूगल या फिर कंटिन्यू विथ अदर ईमेल। जो भी आपकी ईमेल आईडी लॉगिन रहेगी उसके थ्रू अगर आपको लॉगिन करना है तो इस पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू विथ अदर ईमेल पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नई ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी। जो भी ईमेल आईडी आप रजिस्टर्ड कराना चाहते हैं ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। ओटीपी डाल के यहाँ पर आपको वेरीफाई ईमेल आईडी पर क्लिक कर देना है। आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पासवर्ड सेट करना है। पासवर्ड आपका एट कैरेक्टर से लेके थर्टी कैरेक्टर के बीच में होना चाहिए। पासवर्ड आप अपना अल्फा न्यूमेरिक सेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। आपके डिवाइस में जो मोबाइल नंबर लगा होगा वो भी आ जाएगा। सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर मैनुअल मोबाइल नंबर डालेंगे। सेंड ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। देख सकते हैं हमारे नंबर पर ओटीपी आ गया और ओटीपी हमारा ऑटो वेरीफाई हो गया। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड वेरीफाई करना है तो यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालेंगे। जैसे यहाँ पर आप पैन कार्ड का नंबर डालेंगे आपका पैन कार्ड यहाँ पर वेरीफाई होने लगेगा और यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा। जो भी आपके पैन कार्ड पर नाम रहेगा कंफर्म पर यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंफर्म करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। नीचे यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद मटेरियल स्टेटस, आप सिंगल हैं या फिर मैरिड। उसके बाद यहाँ पर ऑक्यूपेशन आपको चूज कर लेना है कि आप क्या करते हैं, आपका एनुअल इनकम कितना है, तो यहाँ पर आप अपना एनुअल इनकम डाल देंगे। उसके बाद ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो नो एक्सपीरियंस पर क्लिक करके यहाँ पर आप प्रोसीड करेंगे। और उसके बाद आपको अपने मदर्स की नेम देनी है। नीचे यहाँ पर आपको अपने फादर का नाम देना है। ध्यान रखना है कि आपका फादर नेम जो पैन कार्ड पर रहेगा वही नाम आपको यहाँ पर देना रहता है।
एज पर पिन कार्ड, तो यहाँ पर एज पर पिन कार्ड आप अपने फादर का नाम डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पर आपको कोई एक बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना होता है, यानी ऐड करना होता है। तो यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना बैंक चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप आईएफएससी कोड डालेंगे। तो यहाँ पर हम आईएफएससी कोड डालते हैं। जैसे आप आईएफएससी कोड डालेंगे तो आपकी ब्रांच नीचे आ जाएगी, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है। तो यहाँ पर हम अपना अकाउंट नंबर डालेंगे। उसके बाद वेरीफाई बैंक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बैंक पर एक रुपए का फंड सेंड किया जाता है। देख सकते हैं we are depositing one rupees in your bank account to verify it. तो यहाँ पर 30 सेकंड का टाइम लगता है, थोड़ा सा आप वेट करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं बैंक वेरीफाइड सक्सेसफुली, आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद डिजी लॉकर के थ्रू यहाँ पर आपको आधार ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। यहाँ पर प्रोसीड फॉर केवाईसी पर क्लिक करेंगे। अगर आपका अभी तक डिजी लॉकर पर अकाउंट नहीं है तो डिजी लॉकर पर कैसे अकाउंट बनाना है, कैसे आपको अपना आधार ऐड करना है, उस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर ऑथेंटिकेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको रिडायरेक्ट कर देगा डिजी लॉकर पर। डिजी लॉकर का इस तरीके से डैशबोर्ड रहता है। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डालेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर ओटीपी सेंड किया जाता है। जो भी आपका देख सकते हैं लास्ट में 4 डिजिट का नंबर भी रहता है। ये नंबर पर जो ओटीपी सेंड किया जाएगा उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर आपके आधार कार्ड को एक्सेस करने के लिए यहाँ पर परमिशन अलाउ करना होगा। अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि फेच डॉक्यूमेंट फ्रॉम डिजी लॉकर, आपके डिजी लॉकर से ये डॉक्यूमेंट फेच कर रहा है, थोड़ा आपको वेट करना है। बैक या रिफ्रेश यहाँ पर प्रेस नहीं करना है। देख सकते हैं केवाईसी प्रोसेस आपका कंप्लीट हो चुका है। जैसे केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तो ऑटोमेटिक ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा Groww एप्लीकेशन में। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एक सेल्फी फोटो क्लिक करनी है। तो यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा कैमरा, कैमरा पर क्लिक करेंगे, परमिशन अलाउ करेंगे। सेल्फी फोटो क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको सिग्नेचर वेरिफिकेशन करना होता है। देख सकते हैं यहाँ पर आप अपना सिग्नेचर कर सकते हैं जो भी आपके अकाउंट पर रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है। यहाँ पर जो आपको पिन का आइकन दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके सामने एक बॉक्स खुल कर आ जाएगा। यहाँ पर इस तरीके से आप टाइप करेंगे और यहाँ पर आप सिग्नेचर करके सबमिट करेंगे। जैसे आप सबमिट कर देंगे तो उसके बाद आपके सामने आ जाएगा नॉमिनी डिटेल्स। यहाँ पर अगर आप अपने अकाउंट पर नॉमिनी डिटेल्स फिल करना चाहते हैं तो यस प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हैं तो नो कर देंगे। यहाँ पर मैं अपने अकाउंट पर नॉमिनी ऐड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर नॉमिनी का सबसे पहले नाम डालेंगे। उसके बाद आपके साथ नॉमिनी का क्या रिलेशनशिप है तो यहाँ पर नॉमिनी के साथ आप रिलेशनशिप डालेंगे। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको डालना होता है। उसके बाद नॉमिनी का आपको कोई आइडेंटिटी प्रूफ देना होगा। सेलेक्ट आईडी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर Aadhaar card, passport number, PAN card number, voter ID number, driving licence जो भी आप देना चाहते हैं यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर उसका नंबर जो भी आप डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे उसका नंबर यहाँ पर आपको डालना है। और उसके बाद कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर फिनिश नॉमिनी डिटेल्स पर आप क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर आपके सामने आधार ई साइन हो जाएगा। यहाँ पर आपको आधार ई साइन करना होगा। Proceed to Aadhaar e sign पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगा। प्रोसीड टू ई साइन पर आप क्लिक करेंगे। अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और उसके बाद साइन नाउ वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और आप एनएसडीएल यानी जिस पर भी आपका पैन कार्ड बना रहेगा, एनएसडीएल या फिर यूटीआई, उस पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड का नंबर या फिर अगर आपको वीआईडी नंबर पता है तो यहाँ पर वीआईडी नंबर भी डाल सकते हैं और उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिंक रहता है उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। जैसे हमारे नंबर पर देख सकते हैं ओटीपी आ गया, ओटीपी डालेंगे, वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा ओटीपी वेरीफाई होगा और हमारा आधार ई साइन वैलिडेट होगा। थोड़ा आपको वेट करना है, बैक रिफ्रेश प्रेस यहाँ पर भी आपको नहीं करना है। साइन सक्सेसफुली देख सकते हैं, कांग्रेचुलेशन आ जाएगा आपका नाम और यहाँ पर देख सकते हैं कि start investing in mutual funds और स्टॉक में आप 48 आवर्स में जब आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा तो stocks वगैरह में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद add money to invest, money add करना है तो कर सकते हैं, अदरवाइज एक्सप्लोर पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर Groww app में आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने पर इस तरीके से एक्सप्लोर का डैशबोर्ड रहता है, डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका डैशबोर्ड इस तरीके से आ जाएगा। डैशबोर्ड पर भी अगर आपको यहाँ पर ऐड करना है जो भी आपका यहाँ पर मार्केट वगैरह है, stocks वगैरह, तो उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आपको mutual funds मिल जाएगा, mutual funds पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप Mutual Fund का डैशबोर्ड देख सकते हैं। सबसे ऊपर यहाँ पर जो आपको Groww का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं जो भी stocks को आपको बाय करना है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखेगा, प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से Groww app का बैलेंस देख सकते हैं। ऑर्डर आपने कोई लगाया है तो देख सकते हैं, बैंक डिटेल चेक कर सकते हैं, हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप Groww app में online demat and trading account open कर सकते हैं और आप अपने अकाउंट को इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहां भी मैसेज कर सकते हैं। Nilesh zero nine four, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।